नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम कर्क लगन के जातकों के लिए जून का महीना कैसे रहने वाला है उसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम जो है वो ग्रहों की गोचर की स्थिति को देख लेंगे कि जून के महीने में ग्रह किस किस स्थिति में है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बुध ग्रह की। तो बुध ग्रह 2 जून से वक्री स्थिति में आपके वृषभ राशि में हो रहा है। उसके बाद हम सूर्य की बात करेंगे तो सूर्य इस समय जो आपके जून में वृषभ राशि में संचार करेगा और 16 जून को ये मिथुन राशि में चला जाएगा। मंगल 2 जून से कर्क राशि में आपके लगन में संचार कर रहा है। शुक्र जो है वो 14 जून को 14 जून तक मिथुन राशि में संचार करेगा और उसके बाद ये 14 जून से कर्क राशि में संचार करेगा। गुरु वक्री स्थिति में 20 जून से लेकर के 18 अक्टूबर तक आपके कुंभ राशि में रहने वाला है। बात करेंगे शनि ग्रह की, तो शनि ग्रह जो आपका 23 मई से वक्री स्थिति में चल रहा है आपके आ, मकर रा, मकर राशि में। राहु जो है वो रोहिणी नक्षत्र के द्वितीय चरण में वृषभ नवांश में 2 जून से ट्रेवल कर रहा है। इसने अपना नवांश चेंज किया है, तो काफ़ी अच्छी खबर है यहाँ पर। और केतु जो है वो अनुराधा नक्षत्र में ट्रेवल कर रहा है, ये भी 2 जून से ही ट्रेवल कर रहा है। तो हम समझते हैं कि अब जून का महीना जो है वो कर्क लगन वालों के लिए या कर्क राशि वालों के लिए कैसे रहने वाला है। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि कर्क राशि वालों का जो जन्म का लगन का स्वामी होता है वो चंद्रमा होता है। तो चंद्रमा अगर आपकी जन्म कुंडली में अच्छी स्थिति में है तो ये आपको मानसिक स्थिति और स्टेबिलिटी और एक विश्वास सा पैदा करता है मन में। लेकिन वही चंद्रमा अगर क्षीण स्थिति में हो, जैसे कि आपका कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी से शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तक अगर आप अपनी जन्म कुंडली देखिए, अगर वहाँ पर चंद्रमा की स्थिति है तो वो क्षीण चंद्रमा कहलाएगा। उसके अलावा ये अगर वृश्चिक राशि में गया बैठा हुआ है तो भी ये आपका क्षीण चंद्रमा होता है। तो चलिए सबसे पहले हम बुध ग्रह की बात करते हैं। तो बुध जो है वो शुक्र की राशि में बैठा हुआ है आपके इलेवेंथ हाउस में। तो इलेवेंथ हाउस में होने की वजह से कहीं ना कहीं ना आपको ये उच्च शिक्षा में अड़चने पैदा करता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ जिनका कंप्यूटर का बिजनेस है, इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो काम करते हैं, संगीत म्यूजिक से रिलेटेड जिनका कोई काम है या क्रय विक्रय से करते हैं, उनको सफलता दिखा रहा है। उसको इस महीने कहीं ना कहीं से बहुत ज़्यादा सफलता प्राप्त होगी, क्योंकि बुध जो है वो शुक्र के घर में गया है। तो दोनों में जो है वो म्यूजिक से रिलेटेड या कला से रिलेटेड व्यक्ति को बहुत ज़्यादा सफलता दिलाता है। अच्छा, उसके अलावा जो लोग, क्योंकि वाणी का कारक भी है, तो जो लोग टीचिंग से जुड़े हुए हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड भी है मरकरी, तो उसमें ये आपको सफलता दिखला रहा है। लाभ के बहुत सारे अवसर ये आपको प्रोवाइड करने वाला है इस महीने बुध, लेकिन साथ साथ आपको व्यय भी करवाएगा, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड भी है, थर्ड हाउस उपचय हाउस का स्वामी भी है। तो ये मैंने बताया कि आपको संघर्ष के बाद जो भी चीज़ें प्राप्त होंगी, आपके पराक्रम के बाद आपको यहाँ पर ये बुध जो है वो अच्छी स्थिति आपको दिला पाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं सूर्य ग्रह की।
तो सूर्य इस महीने में दो दो राशियों में ट्रेवल करने वाला है। सबसे पहले तो आपके एकादश भाव में करेगा, एकादश भाव में, और ये द्वितीय भाव धन भाव का स्वामी आपका इलेवेंथ हाउस में गया है, तो ये उत्तम राजयोग का निर्माण यहाँ कर रहा है। धन से संबंधित बहुत ज़्यादा आपको यहाँ फायदा होने वाला है। अच्छा, यहाँ पर ये आपको उच्च शिक्षा के अवसर प्रदान करेगा, पारिवारिक, लेकिन थोड़ा सा पारिवारिक सुख में कमी करने वाला है, क्योंकि ये शुक्र के घर में गया है सूर्य। पारिवारिक सुख में कमी करेगा, संघर्ष के बाद, कठिनाइयों के बाद जो होगा, धन के अवसर आपको क्रिएट होंगे, लेकिन संघर्ष करना पड़ेगा क्योंकि शत्रु राशि में गया है, तो आपको थोड़ा संघर्ष कीजिए। मतलब वैसे भी आप एफर्ट डालने की जो है वो आदत डाल के रखिए, क्योंकि शुक्र, क्योंकि जो कर्क राशि वाले होते हैं बहुत इमोशनल किस्म के होते हैं। किसी ने कोई बात कह दी उसको मन में लगा के रखेंगे, बहुत दिनों तक उसके बारे में ही सोचते रहते हैं। तो थोड़ा सा ज़रा प्रैक्टिकल हो जाइए। और सूर्य यहाँ आपको कह रहा है कि आप थोड़ा एफर्ट डालिए तो ये धन के अवसर आपको क्रिएट करेगा। अच्छा, जिन बच्चों, जिनका अगर किसी दंपति का अगर बच्चे पैदा होंगे तो इस दौरान जो वो बच्चे उनके लिए बहुत ज़्यादा भाग्य उदय करवाएंगे, उनका उनका भाग्य में उदय वो करवा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये सूर्य जो है आपको विदेश यात्रा के अवसर क्रिएट करेगा। और जब ये सोलह जून को आपके ट्वेल्थ हाउस में आ जाएगा तो यहाँ पर व्यक्ति में क्या रहता है कि ये धन भाव का स्वामी द्वादश भाव में चला गया है, तो वो उचित अनुचित किसी भी तरीके से धन प्राप्ति के लिए व्यक्ति जो है ना वो उद्वित रहता है कि उसने बस कमाना ही कमाना है। ट्वेल्थ हाउस में गया है तो आपका धन का व्यय भी करवाएगा, है ना। पैतृक संपत्ति से रिलेटेड कुछ खर्च करवा सकता है आपका यहाँ पे। सूर्य द्वादश होके गया है तो ये पितृ पिता के लिए अरिष्ट कहलाता है कि मरण कारक स्थान होता है सूर्य का ट्वेल्थ हाउस, और यहाँ पर इसीलिए आपके पिता को कष्ट दिखाएगा, आपके नेत्रों में कष्ट दिखा रहा है ना। अब ट्वेल्थ हाउस में गया तो आपको यहाँ यात्रा के अवसर प्रोवाइड करेगा कि आप यात्रा करने के लिए आपका मन होगा तो आप यात्रा के लिए जा सकते हैं। कुटुंब सुख में कमी करेगा, मैंने बताया क्योंकि द्वितीय हाउस हमारे कुटुंब भाव होता है और उसका ट्वेल्थ हाउस में जाना सिक्स एट ट्वेल्व में कोई भी ग्रह जाता है तो उसमें वो सुख में वो कमी करता है। तो इस तरह से सूर्य का ये गोचर यहाँ देखा जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं मंगल की, तो मंगल अपनी नीच राशि कर्क राशि में लगन में आ गया है अब आपके जून में। तो यहाँ ये क्या करेगा, नीच राशि में आ गया है मंगल। आप जानते हैं कि हमारी भूमि का, मकान का, इसका वाहन का ये सुख का कारक होता है। तो यहाँ पर ये जो चीज़ें मिलेंगी आपको, अब संघर्ष करना पड़ेगा, हर तरह से संघर्ष के बाद आपको ये चीज़ें प्राप्त होगी। अच्छा, यहाँ पे आपकी जो वाणी में भी ना कटुता लेकर के आएगा, क्योंकि मंगल जो है ना वो थोड़ा एग्रेसिव सा प्लेनेट है और इमोशन मतलब एक इमोशनल है, मतलब एक तरीके से सोचता समझता ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पर कटु, आपकी वाणी में कटुता कहीं ना कहीं ये पैदा करेगा, जिस जैसे कि आप जल्दी उत्तेजित हो जाएंगे, किसने कुछ कहा एकदम गुस्से में आ गए, फिर आप कुछ भी उसके साथ लड़ाई झगड़ा, तो थोड़ा उससे आप बचें। अच्छा, ये आपको उच्च शिक्षा में भी अड़चने उत्पन्न करेगा। जो स्टूडेंट्स हैं जो हायर एजुकेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं या फ़ॉरेन जाना चाह रहे हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं ये अड़चने उत्पन्न करता हुआ दिखाई दे रहा है आपका मंगल। उसके बाद हम व्यय की, जो आपके व्यवसाय की बात करेंगे तो व्यवसाय में भी आपके अस्थिरता का भाव बना रहेगा, है ना। परेशानी के बाद ही आपको सफलता यहाँ प्राप्त होने वाली। बिजनेसमैन जो बिजनेस से रिलेटेड जिनका प्रोफेशन है उनको यहाँ पे थोड़ी सी अस्थिरता और परेशानी देखने को मिल सकती है।
आर्थिक और पारिवारिक फ्रंट में भी थोड़ा सा आपको संकट झेलना पड़ सकता है। आपकी घरेलू सुख में भी ये कहीं ना कहीं ये मंगल जो है वो कमी करता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि ये अपनी नीच राशि कर्क राशि में गया है। उसके बाद हम बात करेंगे शुक्र ग्रह की, तो शुक्र जो है आपका 14 जून से मिथुन राशि में ट्रेवल कर रहा है, जो कि आपका ट्वेल्थ हाउस में है। तो यहाँ पर क्या होगा, आपको संघर्ष के बाद है ना भूमि, मकान, वाहन का सुख प्राप्त होगा, क्योंकि शुक्र जो है आपकी जन्म कुंडली में फोर्थ हाउस का लॉर्ड होता है और इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड होता है। तो ये आपको जो भी मैंने आपको बताया कि संघर्ष के बाद आपको भूमि, मकान, वाहन का सुख, क्योंकि फोर्थ हाउस का लॉर्ड है तो ये देगा। अच्छा, विदेशों से जिनका कुछ रिलेशन होगा तो वहाँ से उनको लाभ के अवसर ये किसी न किसी रूप में प्राप्त करवाएगा, मतलब व्यक्ति को यहाँ लाभ होगा फॉरेन से रिलेटेड कुछ भी। ऐश्वर्य आपको ऐश्वर्यवान यहाँ देगा, मतलब लग्जरी कंफर्ट की लाइफ यहाँ पे आपके जीवन में इस दौरान ये शुक्र का ट्वेल्थ हाउस में रहेगा तो बहुत अच्छा रहेगा। व्यय भी यहाँ ये करवाएगा आपका लग्जरियस आइटम से, अपने बेडरूम से रिलेटेड आप कुछ चीज़ों पे पैसा खर्च करोगे। अच्छा, चौदह को जो चौदह जून को ये जो आपके लगन में आ जाएगा शुक्र, ट्वेल्थ हाउस में मैंने बताया कालपुरुष कुंडली में मीन राशि में शुक्र जो होता है वो उच्च का हो जाता है, तो वहाँ पर शुक्र के पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको वहाँ से मिलेंगे। लेकिन चौदह जून को ये आपके लगन में आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, कहीं ना कहीं आपके धन, वाहन और आपका जो रेजिडेंस है या आवास के उसके सुख में जो है वो बढ़ोतरी करेगा। ये आपका काफ़ी अच्छा रहेगा ना, भोग विलास की तरफ आपका मन रहेगा, क्योंकि शुक्र जो है विलास प्रिय ग्रह है, है ना। उसके आप भोग विलास पे खर्च करोगे, खाना अच्छा खा रहे हैं ना, कला संगीत काव्य हो गया, डांस हो गया, इसमें आपकी रुचि इस दौरान बढ़ती हुई नजर आएगी। तो शुक्र आपको जब लगन में आएगा काफ़ी अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट देगा। धन के अवसर ये क्रिएट करेगा कि शुक्र धन का भी का आपका रहता है और फोर्थ हाउस का लॉर्ड है और आपका इलेवेंथ हाउस का है, इनकम हाउस का स्वामी भी है। तो कहीं ना कहीं शुक्र जो आपको इनकम के अवसर क्रिएट करेगा और इस ट्रांजिट को आप बहुत पॉजिटिवली यूटिलाइज कीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा। बात करेंगे हम गुरु की, तो गुरु जो है वो आपके आपके एट्थ हाउस में ट्रेवल कर रहा है और 20 जून से ये वक्री हो जाएगा। तो मैंने बताया था जब भी कोई ग्रह वक्री हो जाता है तो वो अपनी जो है वो उसकी डायरेक्शन जो आगे ना जाकर के पीछे की तरफ बढ़ जाती है, और दूसरा वहाँ जाकर के वक्री स्थिति में प्लैनेट अनयूजुअल बिहेव करता है, मतलब जैसा वो पहले बिहेव, जैसे एक नॉर्मली बिहेव करता है वो वैसा नहीं करेगा। जैसे अष्टम भाव में क्या है तो व्यक्ति को जैसे मंत्र तंत्र हो गया या ऑकल्ट हो गया या मेटाफिजिकल या गूढ़ विद्या जो होगी ना उसके प्रति जो होगा ना उसका रवैया यहाँ पे बढ़ जाएगा एक तरीके से। अदरवाइज तो गुरु धर्म के प्रति रुचि दिलाता है, लेकिन यहाँ पे आपके तंत्र या ऑकल्ट की तरफ मतलब मन व्यक्ति का हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये अष्टम भाव में गया तो कहीं ना कहीं आपके भाग्य और व्यवसाय में बाधाएं उत्पन्न करेगा, उलझने हो जाएंगी, ठीक है। माता के सुख में ये कमी करेगा यहाँ से, और भूमि मकान कुछ भी होगा वहाँ पे आपको परेशानी क्रिएट कर रहा है। गुरु का ट्रांजिट आपके लिए थोड़ा सा कष्टकारी है, गुप्त कष्ट आपको हो जाएंगे, है ना। कोई रोग आपको उधर, जैसे पेट का कोई रोग खड़ा हो गया, उधर विकार जिसको बोलते हैं, और जैसे मैंने गुप्त चिंताएं आपको होगी। अच्छा, यहाँ एक चीज़ ध्यान रखना, कोई गुप्त शत्रु होगा, बनेगा, जो आपके धन पर उसकी, उसकी आपकी नज़र होगी, है ना, तो वो थोड़ा सा अपने धन का बचाव कीजिए। गुप्त विद्याओं में आपकी रुचि बढ़ेगी, मैंने आपको कहा। और भाग्य जो साथ देगा वो उतार चढ़ाव रहेगा और संघर्ष के बाद ही सफलता मिलेगी। सफलता यहाँ गुरु आपको दिलाएगा, लेकिन संघर्ष के बाद दिलाएगा, क्योंकि फोर्थ हाउस में भी इसका एस्पेक्ट रहेगा और आपका ट्वेल्थ हाउस में भी एस्पेक्ट रहेगा। तो सफलताएं जो भी मिलेंगी वो संघर्ष के बाद आपको प्राप्त होंगी। उसके बाद हम बात करते हैं शनि की। तो शनि जो है वो आपके सप्तम भाव में ट्रेवल कर रहा है मकर राशि में, और यहाँ पर ये क्या करेगा, अब आपको ये उच्च जो व्यवसायिक मतलब कि प्रोफेशनल जिनका स्टडीज़ होती है ना, उसके विद्या प्राप्ति के अवसर यहाँ पे दिलाएगा। काफ़ी अच्छा ट्रांजिट है सैटर्न का आपका, ये जो वक्री स्थिति में हो रहा है, बहुत अच्छा फायदा होने वाला है, ठीक है। भूमि, मकान, वाहन आपको यहाँ प्राप्त करवाएगा ये, ठीक है। और खासकर जो लोग लोहे का व्यापार करते हैं, मिनरल्स हो गया आपका, आयरन, स्टील, कोल हो गया, है ना, पत्थर हो गया, और सीमेंट हो गया, मतलब उनके लिए जो है वो बहुत अच्छा है। हार्डवेयर से रिलेटेड जिनका काम है उनके लिए शनि का ट्रांजिट बहुत अच्छा है। और एक चीज़ इसमें थोड़ी सी है, जो जिनका विवाह योग्य उम्र है वो थोड़ा सा मैरिज, मैरिज में ये थोड़ा सा डिले करवा देगा कि शादी के अवसर अभी क्रिएट नहीं करेगा। व्यापार में आपको लाभ दिला रहा है, ठीक है, लेकिन थोड़ी सी गुप्त चिंताएं आपको बनी रहेंगी। और मैंने कहा कि यहाँ पर आपके शत्रु की, इसकी वजह से भी शत्रु की आपके धन पर दृष्टि बनी रहेगी, तो थोड़ा सा आप यहाँ ध्यान रखिए। और खासकर अगर आपका चंद्रमा क्षीण स्थिति में है, ठीक है, क्षीण स्थिति मैंने आपको बताया कि जब कृष्ण, कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी से शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तक जब चंद्रमा आपकी जन्म कुंडली में कहीं होगा तो ये क्षीण अवस्था में है, तो वहाँ ना कहीं कहीं आपको ये दिक्कत करेगा, मेंटल टेंशन आपको ये दे सकता है। अब हम बात करते हैं राहु की। तो राहु रोहिणी नक्षत्र के द्वितीय चरण में इसका संचार हो गया, हो रहा है, दो जून से होगा, तो ये वृषभ नवांश में होगा। वृषभ नवांश आपके एकादश भाव में आता है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो है आपको अपने फ्रेंड सर्कल से या सोशल नेटवर्किंग साइट है या आपके बड़े भाई बहन है, अग्रज है, सीनियर्स है, कहीं ना कहीं उनसे धोखा की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि राहु जो है वो एक, एक तरीके से छाया और छाया वाला और चीटिंग करने वाला ग्रह है, तो कहीं ना कहीं आपके साथ उस तरह से कोई चीटिंग करवा सकता है, तो थोड़ा सा आप वहाँ बच के रहें। उसके बाद लेकिन ये आपको यहाँ पे इलेवेंथ हाउस में आकस्मिक धन लाभ के अवसर प्राप्त करेगा। राहु को इस एस्पेक्ट से ये ट्रांजिट बहुत अच्छा है, आपको आकस्मिक कहीं से कोई धन प्राप्त होगा। जो जैसे लोग शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं, सट्टा या लॉटरी में, तो वहाँ से उनको कोई ना कोई फ़ायदा जरूर होगा। व्यवसाय में आपको ये सफलता दिखलाएगा, ठीक है, क्योंकि आपका उपचय हाउस है आपका, तो उपचय हाउस में जाने पर राहु जो है वो अच्छे रिजल्ट्स आपको यहाँ पे देने वाला है, ठीक है। और व्यवसाय में जो भी मैंने आपको बताया कि सफलता मिलेगी, लेकिन परिश्रम के द्वारा मिलेगी। पत्नी का सुख आपको ये प्राप्त करवाएगा, वाहन प्राप्ति के अवसर ये आपको क्रिएट करवा रहा है, मतलब अच्छे तरीके से लग्जरी कंफर्ट आपको ये यहाँ पे दिला रहा है, क्योंकि कालपुरुष कुंडली में यहाँ पे कुंभ राशि आती है और कुंभ राशि जो होती है वो राहु को, राहु की अपनी अच्छी राशि मानी जाती है, तो यहाँ पर ये अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पे देगा। आपको मैंने कहा कि गुप्त ये आपको आकस्मिक धन लाभ करवाएगा, तो आप लॉटरी शेयर मार्केट में जो पैसा लगाते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। अब हम बात करेंगे केतु की। केतु इस समय आपके पंचम भाव में ट्रैवल कर रहा है और मैंने बताया ये अनुराधा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में ट्रैवल कर रहा है दो जून से।
तो अब ये फिफ्थ हाउस में आने पर, क्योंकि हमारी बुद्धि का स्थान होता है, हमारे मनोरंजन का स्थान वहाँ से देखा जाता है, उसको सुत भाव कहा जाता है। हम जैसे टीवी सिनेमा हो गया, हमारी लाइकिंग्स हो गया, हमारा लवर हो गया, वो सब पंचम भाव से देखा जाता है। तो यहाँ पर आपकी बुद्धि में कहीं ना कहीं ना ये चंचलता पैदा कर देगा, चंचल बना देगा, मन आपका स्टेबल नहीं होगा। तो उसी वजह से पढ़ाई में विघ्न बाधाओं देखने को मिल सकती है, है ना। पढ़ाई जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं, जब वो चाहे वो नीट की मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट सबॉर्डिनेट सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, अगर केतु की पोजीशन कर्क राशि वालों के लिए वहाँ पर जो है वो थोड़ी सी कहीं ना विद्या में अड़चन पैदा करेगी कि बुद्धि में चंचलता उत्पन्न हो जाएगी। यहाँ पर आप अपनी पीठ का थोड़ा ख्याल रखिए, क्योंकि पीठ में चोट के ये संकेत दिखा रहा है, है ना। और आपको संतान को भी कष्ट हो सकता है, खासकर जिन दंपतियों को जो है वो बच्चा होने का समय है लेडीज़ का, तो वहाँ पर अभी थोड़ा सिजेरियन का टाइम दिखा रहा है, क्योंकि केतु जब केतु कट लगाता है शरीर में और पंचम भाव में गया है, तो कहीं ना कहीं व्यक्ति की जो होता है दंपतियों को जो बच्चा पैदा होता है वो सिजेरियन ही होता है। तो ये था जून के महीने में कर्क राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा उसका लेखा जोखा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching the video.